Welcome in Pharmapidia classes. आज हम limit test के बारे में पढ़ेंगे और ये जो limit test है ये हम बी फार्मा में मोस्टली फार्मास्यूटिकल inorganic chemistry में पढ़ते हैं और कई बार ये फार्मास्यूटिकल एनालिसिस में भी ये टॉपिक पढ़ते हैं। ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम दे रहे हो तो उसमें limit test के ऊपर क्वेश्चन आता ही है, एक आधा क्वेश्चन तो मिल ही जाता है। तो इसीलिए limit test काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हम इस वीडियो के अंदर limit test के बारे में पढ़ेंगे, जो भी इम्पोर्टेंट limit test है हमारे सिलेबस के अंदर उनके बारे में पढ़ेंगे। ये आपका, ये वीडियो आपको एज ए कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी हेल्प करेगा और अगर आप बी फार्मेसी कर रहे हो तो बी फार्मेसी में अगर आप limit test पढ़ते हो फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर तो वहाँ पे भी आपको ये काफ़ी हेल्प करेगा वीडियो। और अपना जो सिलेबस में limit test दिए रहते हैं वो chloride का limit test है, sulphate का है और आयरन का और arsenic का, और कुछ मेटल्स के limit test रहते हैं हैवी मेटल के। तो हम वो सब ही पढ़ेंगे इस वीडियो के अंदर। और तो सबसे पहले मैं डेफिनेशन से स्टार्ट करूंगा कि हम limit test क्यों करते हैं। तो आपको पता है हम सब फार्मेसी के बैकग्राउंड के लोग हैं और हमें आज नहीं तो कल मेडिसिन्स बनानी रहती है, अगर इंडस्ट्री में अगर आप काम करोगे तो। तो हमें क्या है कि जो भी हम मेडिसिन बनाते हैं, एपीआई प्रोडक्ट जो रहते हैं उसके अंदर क्या रहता है, कहीं ना कहीं अपने chloride, आयरन या फिर मे बी arsenic वगैरह इनकी एक रेंज में ये प्रेजेंट रहते हैं। हंड्रेड परसेंट कोई भी चीज़ प्योर नहीं रहती। तो हमारा क्या रहता है, आईपी के अकॉर्डिंग एक रेंज डिफाइन रहती है कि अगर आयरन है तो आयरन इस रेंज से ज़्यादा नहीं होना चाहिए अपने प्रोडक्ट में। अगर उस रेंज से ज़्यादा होगा तो आयरन की इम्प्योरिटी बोलेंगे और वो आयरन हमें हार्मफुल रहेगा अपनी बॉडी के लिए, मे बी वो अपने को डिजीज़ कोज कर सकता है। इसी तरह arsenic है या लेड है या कोई भी मटेरियल लाइक chloride है, sulphate है, इन सब की एक लिमिट फिक्स डिफाइन की गई है आईपी के अकॉर्डिंग। इस लिमिट से ज़्यादा अगर ये चीज़ होगी तो ये मे बी हार्मफुल हो सकती है बॉडी के लिए। तो वो जो लिमिट है वो एग्जैक्ट लिमिट हमें पता करने के लिए हम limit test perform करते हैं। सपोज करो आप कंपनी में टैबलेट बना रहे हो पैरासीटामोल प्रोडक्ट, और पैरासीटामोल के अंदर आप सपोज करो उसके अंदर लेड है, लेड है या फिर कोई भी मेटल हो लाइक sulphate है, तो कितना sulphate है वो आपको पहले मेजर करना पड़ेगा। अगर सल्फर, sulphate आपका आईपी के लिमिट से ज़्यादा है तो आप वो एपीआई यूज़ नहीं कर सकते। तो इसलिए limit test perform करने पड़ते हैं। तो आपको मालूम पड़ गया limit test से हम क्या करते हैं, इम्प्योरिटी के बारे में पता करते हैं। अभी जो limit test है ये कौन सा मेथड है, क्वालिटेटिव मेथड है या क्वांटिटेटिव है। तो आपको पता है फार्मेसी में दो टाइप के एनालिसिस में दो टाइप की टेक्निक होती है, क्वालिटेटिव है क्वांटिटेटिव। क्वालिटेटिव में हम किसी भी कंपाउंड या किसी भी सैंपल के बारे में पता करते हैं ये कौन सा है। लाइक कोई कंपाउंड एन ए सी एल है तो हमें मालूम पड़ गया ये एन ए सी एल है, मतलब ये क्वालिटेटिव स्टडी है। इसी तरह कोई मरकरी है तो हमें मरकरी के बारे में पता चल गया तो ये क्या है, क्वालिटेटिव टेक्निक है। पर एन ए सी एल कितना अमाउंट में है वो अमाउंट पता करना वो होता है क्वांटिटेटिव टेक्निक। तो इसी तरह आपको जब क्वांटिटी पता करते हैं उसको क्वांटिटेटिव टेक्निक बोलते हैं, जिसमें क्वालिटी के बारे में पता चलता है या फिर उस प्रोडक्ट के बारे में पता चलता है, वो क्वालिटेटिव टेक एनालिसिस है, क्वालिटेटिव।
तो क्वेश्चन आता है कि limit test कौन सा है? तो limit test ना तो क्वालिटेटिव टेक्निक है ना क्वांटिटेटिव है, ये क्या एक सेमी क्वांटिटेटिव टेक्निक है। क्यों रहती है वो हम आगे अभी पढ़ने वाले हैं। तो आपको ये पता चल गया कि limit test क्या है आपकी सेमी क्वांटिटेटिव है, ना तो ये हंड्रेड परसेंट क्वांटिटेटिव है ना क्वालिटेटिव है। This is a semi quantitative techniques. तो अब हम पढ़ेंगे क्लोराइड का limit test. तो अभी मैं आपको बता दूंगा कि limit test कैसे परफॉर्म करते हैं, ये आप आइडिया दे दूंगा आपको, उसके बाद में हम सारे limit test पढ़ते रहेंगे। तो सबसे पहले मैं एग्जांपल देता हूँ कि limit test को परफॉर्म कैसे किया जाता है। तो आपने परफॉर्म किया होगा बी फार्मेसी में, आपने ऐसा टेस्ट ट्यूब जैसा इक्विपमेंट ग्लासवेयर लिया होगा जिसको बोलते हैं नेशनल सिलेंडर बोलते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि भाई limit test जो होते हैं किसके अंदर परफॉर्म किए जाते हैं, तो ये नेशनल सिलेंडर के अंदर परफॉर्म किए जाते हैं। ग्लास ट्यूब जैसी एक ग्लासवेयर है उसके अंदर परफॉर्म करते हैं। अभी यहाँ पे हम जिसका भी limit test परफॉर्म कर रहे हैं, सपोज करो हम क्लोराइड का limit test परफॉर्म कर रहे हैं, तो इसमें हम दो नेशनल सिलेंडर लेंगे। एक में हम बनाएंगे अपना टेस्ट सैंपल, जो अपना सैंपल है जिसके अंदर जिसका हमें लिमिट पता करनी है जिसके अंदर से। दूसरा आपका है स्टैंडर्ड सैंपल, हम क्या बनाएंगे स्टैंडर्ड सैंपल। ये जो स्टैंडर्ड सैंपल है इसके अंदर क्या मटेरियल यूज करते हैं वो हमें आईपी में दिया रहता है। जैसे कि अपना एनएसीएल का स्टैंडर्ड सॉल्यूशन बनाना है, उसके लिए हम क्या लेते हैं एनएसीएल लेते हैं, ठीक है। अब ये टेस्ट क्या है, ये अपना जो भी पाउडर ड्रग है जिसके अंदर हमें क्लोराइड की प्रेजेंस को पता करना है, इम्प्योरिटी के बारे में पता करना है, वो है अपना टेस्ट सैंपल। अब क्या करेंगे, इन दोनों में हम एक प्रोसीजर फॉलो करेंगे, दोनों में सेम प्रोसीजर रहेगा। और जब वो प्रोसीजर हो जाएगा लास्ट में अपना या तो यहाँ नीचे कलर आएगा या प्रिसिपिटेशन आ जाएगा या फिर कुछ भी ऐसा हेजी टाइप का सॉल्यूशन बनेगा। फिर हम इन दोनों का क्या करेंगे, कंपेरिजन करेंगे। सपोज करो अपने स्टैंडर्ड का कलर थोड़ा डार्क ज़्यादा है तो इसका मतलब क्या है, इसके अंदर जो भी इम्प्योरिटी है वो स्टैंडर्ड से कम है। सपोज करो उल्टा हो जाए, जैसे कि टेस्ट का जो सैंपल है इसके अंदर कलर ज़्यादा आ रहा है या फिर प्रिसिपिटेशन ज़्यादा आ रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि इम्प्योरिटी है वो क्या स्टैंडर्ड से अपने टेस्ट के अंदर क्या है बहुत ज़्यादा है। तो हमें एक रेंज पता चल रही है। तो इसी तरह हम क्या करते हैं, क्लोराइड का limit test करते हैं। तो आपको आइडिया लग गया कि हम नेशनल सिलेंडर के अंदर टेस्ट सॉल्यूशन बनाते हैं, दूसरा क्या बनाते हैं हम अपना स्टैंडर्ड सॉल्यूशन बनाते हैं। स्टैंडर्ड जो सॉल्यूशन है वो आईपी में दिया रहता है। तो फिर हम क्या करते हैं, दोनों का कंपेरिजन करते हैं। अभी क्वेश्चंस क्या आएगा क्लोराइड limit test में, तो जो क्लोराइड का limit test है वो किसके साथ परफॉर्म किया जाता है, तो आपको याद रखना है कि जो क्लोराइड सैंपल में अपना प्रेजेंट रहता है इसका limit test परफॉर्म किया जाता है ए जी एन ओ थ्री के साथ। किसके साथ किया जाता है, ए जी एन ओ थ्री के साथ। ये जो ए जी एन ओ थ्री है ये क्लोराइड के साथ रिएक्शन कराएगा और क्या बनाया जाए, ए जी सी एल बनाएगा। क्या बनाएगा ये, ए जी सी एल। ये भूल से आ गया यहाँ पे, तो ये बनाएगा ए जी सी एल। ये जो ए जी सी एल क्या होता है, ये अपना नेशनल सिलेंडर के अंदर प्रिसिपिटेट हो जाता है, नीचे बैठ जाता है, या फिर ये ओपलेसेंस कुछ बोलते हैं, ये हेजी टाइप का सॉल्यूशन बन जाता है, वो नीचे और डिपॉजिट होने लग जाता है। तो ये ए जी सी एल बनाएगा जब A G N O three chloride से रिएक्शन करेगा तब। तो पहला ही क्वेश्चन आता है कि क्लोराइड के limit test के अंदर रिएजेंट क्या लेते हैं हम, ए जी एन ओ थ्री। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद क्या करते हैं कि हम इस limit test के अंदर एक एसिड भी यूज करते हैं। क्वेश्चन आता है एग्जाम में कौन सा एसिड क्लोराइड टेस्ट के लिए किया जाता है, तो नाइट्रिक एसिड यूज किया जाता है। क्या यूज किया जाता है? Nitric acid. अगर आप एग्जाम में भूल जाते हो तो आपको याद रहेगा कि ए जी एन ओ थ्री तो हम यूज करते हैं, तो ये जो एन ओ थ्री दिख रहा है इस एन ओ थ्री के आगे आपको हाइड्रोजन लगा देना है, तो ये नाइट्रिक ऑक्साइड बन गया। तो हम नाइट्रिक ऑक्साइड यूज करते हैं क्लोराइड के limit test के अंदर। क्वेश्चन ये आता है कि क्लोराइड के टेस्ट के अंदर हम ए जी एन ओ थ्री और क्लोराइड की रिएक्शन कराते हैं, तो हम नाइट्रिक ऑक्साइड नाइट्रिक एसिड क्यों यूज करते हैं, तो उसका रीज़न है कि हम प्रिवेंट करते हैं जो अदर जो इम्प्योरिटी है वो उनका प्रिसिपिटेशन ना आ जाए, तो अदर जो इम्प्योरिटी है उनका प्रिसिपिटेशन ना आए, इसलिए हम क्या यूज करते हैं, नाइट्रिक एसिड। तो I hope कि आपको क्लोराइड का ये प्रिंसिपल पता चल गया limit test का। जब रिजल्ट आता है तो इस टाइप का मतलब ये ओपलेसेंस होता है, या फिर आप प्रिसिपिटेशन बोल दो, इस टाइप का सॉल्यूशन दिखता है। फिर हम कंपेरिजन करते हैं टेस्ट का और या फिर आपका स्टैंडर्ड का। तो आप देख सकते हो अगर आपका क्लोराइड थर्टी पी पी एम से तो ज़्यादा ये इस टाइप का हैजी सॉल्यूशन बन रहा है, अगर क्लोराइड आपका कम है तो थोड़ा कम हैजी बन रहा है। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, कंपेरिजन करते हैं limit test में। अभी क्वेश्चन है प्रोसीजर, तो प्रोसीजर वैसे कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आप बस देख लो। हम क्या करेंगे, हम टेस्ट सैंपल बनाएंगे और स्टैंडर्ड बनाएंगे। टेस्ट सैंपल में हम लेते हैं एन ए सी एल जो I P के अकॉर्डिंग दिया रहता है, नेशनल सिलेंडर के अंदर हम ले लिया। फिर हम क्या करेंगे, इसी तरह अपना जो ड्रग है वो ले लिया हमने नेशनल सिलेंडर के अंदर। हम क्या करेंगे उसके बाद हम उसके अंदर क्या डालेंगे, हम five M L distilled water डालेंगे, then हम नाइट्रिक ऑक्साइड नाइट्रिक एसिड डालेंगे टेन एम एल। Then हम क्या करेंगे, वाटर को मेकअप करेंगे फिफ्टी एम एल तक। Then हम सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन डालेंगे। Then अपना वो जो प्रेसिपिटेशन जैसा सॉल्यूशन बनेगा, इन दोनों का कंपेयर करेंगे। सपोज करो एग्जाम्पल में, एग्जाम में मतलब आपके आईपी के अकॉर्डिंग दिया हुआ है कि, कि जो क्लोराइड है not more than ten P P M in any pharmaceutical product. तो हमारा अगर टेस्ट और स्टैंडर्ड का कंपेयर करेंगे, सपोज करो इसके अंदर हेजी सॉल्यूशन ज़्यादा बन रहा है कंपेयर टू स्टैंडर्ड, तो इसका मतलब क्या हुआ कि अपना टेस्ट के अंदर क्या है, ये जो क्लोराइड है ज़्यादा प्रेजेंट है कंपेयर टू स्टैंडर्ड, तो मतलब ये टेन पी पी एम से ज़्यादा है। हमें एग्जैक्ट नहीं पता कितना है, बट हम ये बोल सकते हैं कि टेन पी पी एम से ज़्यादा है। तो इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, सेमी क्वांटिटेटिव। हमें एग्जैक्ट क्वांटिटी नहीं पता चलती, बट हमें एक आइडिया लगता है कि इस रेंज से ज़्यादा है या कम है। तो आपको इस तरह से आपको पता चल गया होगा कि क्लोराइड के limit test में क्या यूज करते हैं, ए जी एन ओ थ्री, और इसके अंदर नाइट्रिक एसिड यूज करते हैं। वो नाइट्रिक एसिड क्या करता है, जो अदर इम्प्योरिटी उनका प्रिसिपिटेशन होने से रोक देता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो टेस्ट है अपना limit test, वो है sulphate का। तो sulphate भी बहुत ज़्यादा प्रेजेंट रहता है इम्प्योरिटी के फॉर्म में इन मैनी प्रोडक्ट। तो हम sulphate का टेस्ट कैसे करते हैं, तो हम इसमें बेरियम chloride use करते हैं। क्या यूज करते हैं हम, बेरियम chloride. जब हम ये बेरियम chloride use करेंगे तो बेरियम chloride क्या करेगा, इस sulphate से रिएक्शन करेगा और क्या लगा बनाएगा, बेरियम sulphate. ये बेरियम sulphate क्या एक हेजी सॉल्यूशन रहता है, मतलब एक प्रिसिपिटेशन, पूरा प्रिसिपिटेशन नहीं बोल सकते हम, तो प्रिसिपिटेशन टाइप का ही सॉल्यूशन रहता है। तो हम क्या करते हैं, इसमें भी टेस्ट सैंपल बनाते हैं और स्टैंडर्ड बनाते हैं और फिर दोनों का कंपैरिजन करते हैं। तो एग्जाम में क्वेश्चन क्या आएगा, तो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि हम कौन सा एजेंट यूज करते हैं बेरियम sulphate के टेस्ट के लिए, तो बेरियम chloride use करते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए। इसके बाद क्या करते हैं कि इसके अंदर हम एक एसिड भी यूज करते हैं, जैसे कि हमने chloride टेस्ट में पढ़ा था ना कि एक एसिड यूज करते हैं वो नाइट्रिक ऑक्साइड। तो इसी तरह आप इसमें कौन सा करेंगे, तो देखो ये क्लोरीन आपको दिख रहा है, इस क्लोरीन के आगे आपको आपको आगे हाइड्रोजन लगा देना, तो क्या बन गया आपका HCl। तो क्वेश्चन आता है कि sulphate के टेस्ट में कौन सा एसिड यूज किया जाता है, तो आपका एसिड यूज किया जाता है HCl। और इसके बाद HCl का काम क्या है, जो अदर इम्प्योरिटी है उसका प्रिसिपिटेशन रोक देगा। और कई बार क्या हम sulphate के टेस्ट में अल्कोहल यूज करते हैं, उसका मेन काम क्या है अल्कोहल अल्कोहल यूज करने का, कि अपना जो टर्बिडिटी बनेगी, जो टर्बिडिटी हैजी सॉल्यूशन, वो अपना यूनिफॉर्म बनेगा, अच्छा इंटेंस बनेगा, जिससे हमें इजीली हम कंपेयर कर पाएंगे टेस्ट और सैंपल का। तो इसका भी limit test का जो प्रोसीजर है वो बहुत ईजी है, हम सेम फॉलो करेंगे जैसा स्टैंडर्ड सॉल्यूशन का अकॉर्डिंग जो आईपी में दिया है वो हम कंपाउंड डाल देंगे sulphate का, then हम इसी तरह टेस्ट जो अपनी ड्रग है वो ड्रग यहाँ पे डाल देंगे। Then उसके बाद हम बेरियम chloride डालेंगे 25%, इसमें भी डालेंगे, दोनों में दोनों में प्रोसीजर सेम फॉलो करेंगे। इथेनो इथेनॉलिक sulphate डाल देंगे, जो सॉल्यूशन है अल्कोहल का वो डाल देंगे, एसिडिक एसिड डालते हैं, HCl भी डालते हैं, पूरा प्रोसीजर नहीं लिखा हुआ इसके अंदर। तो फाइनली अपना क्या लास्ट में हम देखते हैं टर्बिडिटी कंपेयर करते हैं दोनों टेस्ट और स्टैंडर्ड की। सपोज करो स्टैंडर्ड के अंदर टर्बिडिटी ज़्यादा है तो मतलब अपना टेस्ट पास हो गया, इसके अंदर क्या है अपना sulphate कम है। सपोज करो टेस्ट के अंदर ज़्यादा टर्बिडिटी, इसका मतलब क्या है इसके अंदर sulphate ज़्यादा है, मतलब टेस्ट आपका फेल हो चुका है, तो आप ये सैंपल यूज़ नहीं कर सकते। तो इस तरह से अपना ये जो टर्बिडिटी बनती है, इस टर्बिडिटी का हम कंपेयर करते हैं। अगर आपने ये परफॉर्म किया होगा एक्सपेरिमेंट तो आपको मालूम होगा ये सब। इसी तरह हम आयरन का टेस्ट करते हैं और आयरन का टेस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में क्वेश्चंस आता है। तो आयरन का जो टेस्ट परफॉर्म किया जाता है इसके अंदर क्या क्या यूज किया जाता है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आयरन के अंदर हम क्या यूज करते हैं, थायोग्लाइकोलिक एसिड। अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आप बस नाम याद रखो कि आयरन के टेस्ट के अंदर क्या यूज किया जाता है, तो हम थायोग्लाइकोलिक एसिड यूज करते हैं। इसके बाद हम क्या करते हैं कि एक और एसिड यूज करते हैं जिसका नाम है सिट्रिक एसिड, और फिर हम इसके अंदर यूज करते हैं अमोनिया सॉल्यूशन यूज करते हैं। ये सब यूज करते हैं तो फाइनली क्या प्ले पिंक कलर आ जाएगा या डीप रेडिश पर्पल कलर बाद में ये चेंज हो जाएगा। फिर ये जो कलर है इस कलर का कंपेरिजन किया जाता है। तो इसके अंदर भी क्या करते हैं हम टेस्ट सॉल्यूशन बनाते हैं और स्टैंडर्ड सॉल्यूशन बनाते हैं, दोनों में सेम प्रोसीजर फॉलो करते हैं और फाइनली दोनों का कलर कंपेयर करते हैं। जिसका कम सपोज करो स्टैंडर्ड का कलर ज़्यादा है टेस्ट का कम है, तो इसका मतलब क्या आपका टेस्ट पास हो गया। अगर टेस्ट का कलर ज़्यादा आ रहा है स्टैंडर्ड का कम, इसका मतलब टेस्ट के अंदर ज़्यादा आयरन है, इसका मतलब टेस्ट फेल हो गया। तो इस तरह से कंपेरिजन किया जाता है। तो आपको पहले ये चीज़ याद रखनी है कि थायोग्लाइकोलिक एसिड किस limit test में यूज किया जाता है, तो वो आयरन के limit test में यूज किया जाता है। सिट्रिक एसिड किसमें किया जाता है, वो भी आयरन के अंदर। अमोनिया किसके यूज किया जाता है, तो वो भी आयरन टेस्ट के अंदर। अभी क्वेश्चन आता है कि ये जो अमोनिया है ये क्यों यूज किया जाता है, तो अमोनिया क्या है, अमोनिया हम यूज करते हैं क्योंकि हम सॉल्यूशन को बेसिक बनाना अपने को एल्केलाइन सॉल्यूशन बनाना है, इसलिए हम अमोनिया यूज करते हैं कि जब हमारा सॉल्यूशन एल्केलाइन बनेगा तभी ये आयरन इस थायोग्लाइकोलिक एसिड के साथ रिएक्शन कर पाएगा और एक स्टेबल अपना जो कंपाउंड बना पाएगा, जो कलर कलर प्रोड्यूसिंग कंपाउंड वो बना पाएगा। तो अमोनिया क्या करता है, एल्केलाइन करता है। इसके बाद ये सिट्रिक एसिड क्या काम करता है, इस अमोनिया की वजह से क्या होता है कि अदर इम्प्योरिटी है वो भी जाके रिएक्ट कर जाती है थायोग्लाइकोलिक एसिड या आयरन के साथ। तो हम क्या करता है, ये जो सिट्रिक एसिड है ये अदर इम्प्योरिटी को क्या करता है, प्रिवेंट करता है। तो आपको मालूम पड़ गया कि सिट्रिक एसिड कॉम्प्लेक्स क्या होता है, ये आयरन को प्रिवेंट करता है किसी अदर चीज़ों के साथ रिएक्शन करने से। तो इसमें भी क्या कलर बनता है और कलर से हम कंपेरिजन करते हैं। अभी हम इसका पूरा प्रोसीजर देखेंगे। तो देखो किस तरह से प्रोसीजर होता है कि हम इसके अंदर थायोग्लाइकोलिक एसिड यूज करते हैं, जो आयरन यूज किया जाता है एज ए फेरिक फॉर्म में यूज किया जाता है और उसका सबसे पहले फेरस में कन्वर्ट हो जाता है, उसका रिडक्शन हो जाता है। Then ये क्या करता है, ये फिर से थायोग्लाइकोलिक एसिड के साथ रिएक्शन करेगा और फिर क्या बनाएगा, मरकैप्टो एसिटेट या फिर फेरस थायोग्लाइकोलेट। ये आपको याद रखना है। ये जो फेरस थायोग्लाइकोलेट है ये आपका कलर प्रोड्यूस करता है और ये जो फेरस थायोग्लाइकोलेट है ये एल्केलाइन मीडियम में क्या रहता है, स्टेबल रहता है, इसीलिए हम अमोनिया सॉल्यूशन यूज करते हैं। तो आपको पता चल गया कि थायोग्लाइकोलिक एसिड कहाँ यूज किया जाता है, तो आपका आयरन के टेस्ट में। सिट्रिक एसिड भी यहाँ पे यूज किया जाता है और अमोनिया भी। ये सेम प्रोसीजर है, दोनों में एक सेम फॉलो करेंगे। अमोनिया डालेंगे, एल्केलाइन बनाएंगे सॉल्यूशन को, जिसके अंदर हम zero point one M L thioglycolic acid डालेंगे टेस्ट और स्टैंडर्ड दोनों में। सिट्रिक एसिड डालेंगे अपने टेस्ट सॉल्यूशन में भी, उसमें भी स्टैंडर्ड के अंदर। फिर हम कंपैरिजन करेंगे कलर का। तो आप देख लो ये स्टैंडर्ड सॉल्यूशन, इसके अंदर कलर डार्क है और ये जो सॉल्यूशन इसमें कलर क्या थोड़ा हल्का है। तो इसका मतलब क्या है कि आयरन ज़्यादा अपना स्टैंडर्ड के अंदर है, मतलब अपना सैंपल क्या हो गया, पास हो गया। तो इस तरह से कंपेरिजन किया जाता है। तो इस तरह से ये आपका एक्सपेरिमेंट का रिजल्ट रहता है मोस्टली। अब हम पढ़ने वाले हैं arsenic का टेस्ट के बारे में, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चंस आते रहते हैं इन्हीं के ऊपर, इसीलिए हम इन सबको बारे में पढ़ रहे हैं। सबसे पहले मैंने आपको टेस्ट बताया था chloride का। तो chloride के अंदर हम क्या यूज करते हैं, A G N O three use करते हैं। सिल्वर chloride बनता है, वो भी एक टर्बिडिटी टाइप का सॉल्यूशन बनता है। स्टैंडर्ड टेस्ट का कंपैरिजन किया जाता है और वहाँ पे एक एसिड यूज किया जाता है जिसका नाम है nitric nitric oxide, nitric acid. इसी तरह क्या होता है कि सेकंड जो अपने टेस्ट पढ़ा था वो कौन सा हमने टेस्ट पढ़ा था, sulphate का, जिसमें बेरियम chloride use किया जाता है, बेरियम sulphate बनता है, वहाँ पे भी टर्बिडिटी बनती है। वहाँ पे एक सॉल्यूशन यूज किया जाता है एसिड, वो है एच सी एल। तो ये मैं आपको बता चुका था। एल्कोहलिक सॉल्यूशन भी यूज किया जाता है। इसकी इसी तरह हमने आयरन का टेस्ट पढ़ा, वहाँ पे थायोग्लाइकोलिक एसिड यूज किया जाता है, सिट्रिक एसिड यूज किया जाता है और अमोनिया सॉल्यूशन यूज किया जाता है। तो ये सब चीज़ें हमने पढ़ा। आज हम अभी हम पढ़ने वाले हैं arsenic का limit test. तो सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है कि arsenic के limit test के अंदर हम नेशनल सिलेंडर यूज़ नहीं करते। अभी तक जितने भी limit test थे उसके अंदर हम स्टैंडर्ड और टेस्ट का कंपैरिजन करते थे, बट वो नेशनल सिलेंडर के अंदर करते थे। पर arsenic के लिए क्या रहता है कि हम arsenic के लिए अलग से एक एपरेटस आता है, उस एपरेटस का नाम एग्जाम में पूछा हुआ है, GPAT में क्वेश्चन आया हुआ है। ये गटजेट एपरेटस किसके लिए? Arsenic के limit test के लिए यूज किया जाता है। और ये जो मेथड, इसको गटजेट मेथड बोलते हैं। तो क्वेश्चन आता है कि गटजेट मेथड किसके limit test के लिए यूज किया जाता है, तो आयरन के। तो ये आपको पता चल गया। इसके बाद इसका क्या, ये, ये इस टाइप का इक्विपमेंट रहता है, ग्लास बोतल रहती है आपकी, और ये ऊपर से पूरी पैक रहती है, बीच में ये पाइप लगी रहती है, पाइप में छेद रहता है। ये आपका ड्रग सॉल्यूशन वगैरह रहता है। और फाइनली यहाँ पे कोट, ये कॉटन रहता है, मतलब कपास रहता है, वो किसका, किससे कोटेड रहता है, वो लेड एसीटेट से कोटेड रहता है। और सबसे ऊपर एक फिल्टर पेपर लगा रहता है, जिसका फिल्टर पेपर किसका लगा रहता है, वो मर्क्यूरिक chloride का लगा रहता है। तो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट ये है कि गटजेट मेथड किसके लिए यूज किया जाता है, arsenic के लिए। और इसके अंदर क्या लगा रहेगा, लगा रहता है, कॉटन लगा रहता है। इसके बारे में एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि ये कॉटन वुड है, वूल है, ये किससे कोटेड रहता है, तो ये लेड एसीटेट से। और इसी तरह दूसरा ऊपर रहता है कि एक ऊपर फिल्टर पेपर लगा रहता है, वो किसका बना रहता है, वो मर-, मर्क्यूरिक chloride का। ये आपको पता चल गया, ये आप इक्विपमेंट यहाँ पे देख सकते हो। अब हम देखेंगे इसके अंदर होता क्या है। तो सपोज करो इसका प्रोसीजर क्या है कि पहले मैं ये प्रोसीजर रिएक्शन से बताऊंगा, then हम देखेंगे कैसे क्या क्या होता है। तो सबसे पहले हमारे जो arsenic की इम्प्योरिटी रहती है वो ए एस प्लस थ्री में रहती है, arsenic बोलते हैं इसको। तो इसको हम सबसे पहले क्या कन्वर्ट करते हैं, arsenic acid में कन्वर्ट करते हैं। आप देख रहे हो ये इम्प्योरिटी arsenic acid में कन्वर्ट हो गई। Then इस arsenic acid को हम किससे कन्वर्ट करते हैं, आर्सेनियस से करते हैं, मतलब इसका रिडक्शन कर रहे हैं। इस arsenic acid को हमने कन्वर्ट किया आर्सेनियस एसिड में, ठीक है। फिर ये आर्सेनियस एसिड का फिर से हमने रिडक्शन किया, जिससे ये किस में कन्वर्ट हो गई, आर्सिन गैस में। तो आपको ये इंपॉर्टेंट है कि आर्सिन जो गैस है, आर्सिन जिसको ए एस एच थ्री है, इस गैस को बोलते हैं आर्सिन गैस। ये आर्सिन गैस किस में बनती है, तो ये आर्सिन गैस आपकी बनती है आ, ये arsenic के limit test के अंदर। अब देखो ये जो गैस है, ये गैस बन गई। अब ये गैस क्या करेगी, ऊपर की ओर जाएगी, वो ऊपर ऊपर की ओर जाने लगेगी। तो आपको मैंने बताया था ऊपर क्या रहता है आपका, ऊपर आपका लेड एसीटेट रहता है, ठीक है। तो वो लेड एसीटेट के कॉटन से रिएक्ट करेगी, then आगे जाके वो क्या होगा, आगे आपका ये आर्सिन है, ये किससे रिएक्ट कर जाएगी, मर्क्यूरी chloride जो आपका ऊपर फिल्टर पेपर उससे रिएक्ट कर जाएगी और येलो स्टेन देगी। तो हम क्या करेंगे, दो फिल्टर पेपर लेंगे, एक फिल्टर पेपर लेंगे आपका किसका लेंगे आपका टेस्ट का, दूसरा स्टैंडर्ड का। फिर हम कंपेयर करके देखेंगे कौन सा स्टेन जो येलो स्टेन आ रहा है ज़्यादा डार्क है। अगर स्टैंडर्ड का ज़्यादा डार्क है, इसका मतलब क्या हुआ कि आपके सैंपल के अंदर आर्सेन थोड़ा कम है, arsenic थोड़ा कम है। अगर टेस्ट का ज़्यादा सैंपल डार्क आ रहा है, इसका मतलब स्टैंडर्ड का सॉल्यूशन के अंदर, मतलब टेस्ट के अंदर आर्सिन क्या है, ज़्यादा है। तो इस तरह से टेस्ट परफॉर्म किया जाता है।
तो इसके अंदर हम क्या करते हैं, अपना जो अपरेटस था गटजेट अपरेटस, उसके अंदर अपना सैंपल डाल देंगे, टेस्ट का सैंपल जो ड्रग है। फिर उसके अंदर हम क्या potassium iodide, zinc dust, hydrochloric acid, stannous chloride, ये सब ऐड करेंगे। इससे क्या होगा, ये जो आपका ड्रग है ये सबसे पहले किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, arsenic एसिड में। देन उसके बाद वापस वो फर्दर क्या इनका फिर से रिडक्शन होगा और फाइनली किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, ये ये फाइनली कन्वर्ट हो जाएगी किसके अंदर, आर्सेनियस एसिड के अंदर। किसके अंदर कन्वर्ट होगी, अपनी आर्सेनियस एसिड। अभी जो आर्सेनियस एसिड है ये क्या है, अंदर हम जिंक डालते हैं, ये आपको जिंक हमने स्टार्टिंग में डाला था। ये जिंक डस्ट की प्रेजेंस में क्या हो जाता है उसका, वो कन्वर्ट हो जाती है गैस में, जिसको बोलते हैं आर्सिन गैस, जो हमने पीछे प्रोसीजर में पढ़ा था। तो फाइनली ये किसमें कन्वर्ट हो जाती है, आर्सिनस गैस के अंदर। तो ये जो आर्सिनस गैस है ये क्या करेगी, ये ऊपर जाके जो अपना फिल्टर पेपर है मर्क्यूरी क्लोराइड उससे रिएक्ट करेगी और येलो स्टेन देगी और उसको हम कंपेयर करते हैं। तो ये आपका पूरा प्रोसीजर है आर ये इस टेस्ट का, ये आपको पता चल गया। तो आपके क्वेश्चंस क्या क्या एग्जाम में आएगा, तो क्वेश्चन एग्जाम में ये आएगा कि arsenic का जो टेस्ट परफॉर्म किया जाता है वो टेस्ट परफॉर्म किस अपरेटस में किया जाता है, तो गटजेट में किया जाता है। दूसरा क्वेश्चन क्या आएगा, दूसरा क्वेश्चन आएगा कि इसके अंदर जो कॉटन लगा रहता है वो किसका होता है, लेड एसीटेट का। अभी जो लेड एसीटेट का कॉटन लगा रहता है, तो ये जो लेड एसीटेट का कॉटन है इसके ऊपर एक फिल्टर पेपर भी लगा रहता है। ये फिल्टर पेपर किसका कोटेड रहता है, वो मर्क्यूरी क्लोराइड का होता है। तो पहला क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। इसके बाद हम इसके अंदर ड्रग डालेंगे। ड्रग डालने के बाद हम इसके अंदर बहुत सारे पोटेशियम आयोडाइड या फिर मेटल डालेंगे, जिंक मेटल वगैरह सब डालेंगे, जिसमें अपना arsenic इम्प्योरिटी पहले arsenic एसिड में कन्वर्ट होगी, देन आर्सेनियस एसिड में, देन वो आर्सिन गैस में, वो गैस ऊपर आने लग जाएगी, वो लेड एसिड से रिएक्ट करेगी। देन इसके बाद जो प्रोडक्ट बनेगा वो जाके फिल्टर पेपर से रिएक्ट करेगा और फाइनली फिल्टर पेपर के ऊपर क्या है, येलो स्टेन आ जाएगा, उसका हम कंपेरिजन करते हैं। तो आपको टेस्ट पता चल गया कैसे क्या क्या होता है। तो आपको arsenic के बारे में हमने अच्छे से पढ़ा। फिर हमने इससे पहले हमने पढ़ा था आयरन के बारे में, thioglycolic acid, citric acid, ammonia, इसके बारे में पढ़ा। और इसके बाद हमने पढ़ा था sulphate का टेस्ट, बेरियम sulphate बनता है, इसके अंदर हम एच सी एल यूज करते हैं। और उससे पहले हमने क्या पढ़ा था, chloride का टेस्ट। तो हमने सारे टेस्ट बहुत अच्छे से पढ़े हैं, अच्छे से समझे हैं। तो आपको एज ए कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्या-क्या रिएजेंट यूज़ किए जाते हैं वही आपको याद करना है। और अगर आप बी फार्मेसी के स्टूडेंट हो तो आप पूरा प्रोसीजर याद कर सकते हो, बड़ा इजी है, कोई डिफ़िकल्ट नहीं है। फिर भी अगर आपको डाउट है तो आप कमेंट करके बता सकते हो। और थैंक यू सो मच मेरा वीडियो देखने के लिए। Thank you.